अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि सब लोग खैरियत से होंगे। तो गाइस आज हम बनाने वाले हैं एक कप सूजी से बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही जायकेदार और बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी नाश्ते की रेसिपी, जिसको एक बार बनाकर खाने से आप बाहर के समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी खाने भूल जाएंगे और इस रेसिपी को बार-बार अपने घर, घर में बनाने पर मजबूर हो जाएंगे। तो यहाँ पर हमने एक कप सूजी ली है, इसके अंदर हम हस्बे जायका नमक डाल देंगे, यानी ज़रूरत के मुताबिक। उसके बाद में यहाँ पर मैं हाफ चम्मच थोड़ा सा रगड़ कर अजवाइन डाल दूँगी। इससे फ्लेवर हमारे नाश्ते का बहुत ही बढ़िया और बहुत ही टेस्टी आएगा। उसके बाद में गाइस यहाँ पर हम क्या करेंगे, इनको अच्छे से मिक्स कर देंगे। नमक और अजवाइन को सूजी में अच्छे से मिक्स करेंगे एकदम बढ़िया से, ताकि जो है सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मिक्स हो जाएं। अब उसके बाद में यहाँ पर मैं डालूंगी इसके अंदर एक कप जो है गेहूं का आटा। गेहूं का जो आटा है हमारे घर में हमेशा मौजूद होता है। सूजी जो होती है वो भी जो है हमारी बजट होती है, जो हम इनको आसानी से ला सकते हैं। तो हमने आपको यही बताया है कि हमारी वीडियो में आपको वही चीज़ें मिलेगी जो हमारे घर में हमेशा मौजूद हो या फिर हमें उन्हें आसानी से ला पाएँ। तो देख सकते हैं हमने गेहूं का आटा डालकर इनको बढ़िया से मिक्स कर लिया है। उसके बाद दो से ढाई चम्मच इसमें से मैं आटा निकाल लूँगी और क्या करूँगी, पहले इसका मैं घोल बना लेती हूँ। पहले से घोल बनाकर जब हम इनको रख देंगे तो हमारी जो सूजी है, सूजी हमारी अच्छे से फूल जाएगी। तो देख सकते हैं यहाँ पर मैं इनका घोल बना लेती हूँ और घोल बनाते समय यहाँ पर थोड़ा सा पानी मैं ज़्यादा डालूंगी, क्योंकि जब हमारी सूजी फूलेगी तो ये अभी और गाढ़ी होगी। तो इसलिए देख सकते हैं यहाँ पर मैं इनको अच्छे से घोल ली हूँ गाइस। अब यहाँ पर मैं डालूंगी इसके अंदर हल्दी पाउडर। तो यहाँ पर मैं हल्दी पाउडर डाल देती हूँ। यहाँ पर मैं डाल दूँगी थोड़ा सा, यानी हाफ चम्मच के इतना मिर्ची पाउडर, और इनको भी डालकर मैं बढ़िया से इसको मिक्स कर लेती हूँ, यानी इनको घोल लेती हूँ। तो अब इनको हम रख देंगे साइड पे। जब तक ये हमारी सूजी फूलेगी तो भी हमारा बैटर और गाढ़ा होगा, लेकिन तब तक हम सूजी को फूलने के लिए रख देते हैं और तब तक अपन, अपना आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसको हम ढक कर रख देंगे गाइस। अब जो हमने आटा मिलाकर रखा है मिक्स करके, अब आटे को हम गूँथ लेते हैं, यानी सूजी को हम गूँथ लेते हैं। सूजी आटा हमारा जो मिक्स है उनको हम गूँथ लेते हैं। तो यहाँ पर हमें थोड़ा सा इनका टाइट जो है डो लगाना है, लेकिन आपको ध्यान रखना है कि सूजी और आटे को मिक्स करके गूँथने के बाद में हम इनको दो से तीन मिनट तक छोड़ देंगे, ताकि जो हमारी सूजी है वो फूल जाए और अच्छे से सेट हो जाए।
तो आप देख सकते हैं सूजी को हमने बहुत ही अच्छे से मिक्स कर लिया है गाइस। अब इनको इस तरीके से अच्छे से हम थोड़ा सा गूँथ कर उसके बाद में इनको हम रख देते हैं साइड में। तो देख सकते हैं ये जो है ये गुथ चुके हैं। अब इनको हम साइड में रख देते हैं। उसके बाद आगे की अपनी फीलिंग तैयार करेंगे। यहाँ पर हमने दो उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को हम कद्दूकस करेंगे। कद्दूकस करने से क्या रहेगा, आलू के अंदर गुठलियाँ नहीं रहेगी। अगर आप कद्दूकस नहीं कर रहे हैं तो आप जो है इनको अगर हाथों से ही मसल रहे हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आलू के अंदर कोई गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। तो देख सकते हैं गाइस, यहाँ पर हमने आलू को अपने कद्दूकस कर लिया है बहुत ही अच्छे से। अब इसमें गुठलियाँ भी नहीं हैं और हमारा जो आलू है वो भी जल्दी से कद्दूकस हो गया है। यहाँ पर मैं एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ गाजर डाल देती हूँ और एक चम्मच मैं यहाँ पर कद्दूकस किया हुआ शिमला मिर्च डाल दूँगी। उसके बाद में यहाँ पर मैं दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देती हूँ। एक चम्मच यहाँ पर मैं डाल दूँगी धनिया पत्ता, हरा धनिया एक एक चम्मच की इतना मैं डालूँगी, देख सकते हैं। उसके बाद में क्या करेंगे, इसके अंदर हम डाल देते हैं अपना मसाला। तो मसाले में हमें क्या-क्या डालना है वो भी मैं आपको बताऊंगी, लेकिन आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, वीडियो को भगा कर या स्किप करके बिल्कुल मत देखिए। यहाँ पर मैंने हाफ चम्मच धनिया पाउडर डाल दी है, हाफ चम्मच यहाँ पर मैं मिर्ची पाउडर डाल दूंगी, वो भी तीखी वाली है। दो हमने हरी मिर्च पहले कट करके बारीक डाल दी है। यहाँ पर मैं ज़रूरत के मुताबिक नमक डाल दूंगी। यहाँ पर मैं हाफ चम्मच की इतना जो है कुटी हुई लाल मिर्च डाल दूंगी और एक, एक चम्मच हम यहाँ पर नींबू का रस डाल देंगे। अगर आप आमचूर पाउडर या फिर चाट मसाला डाल रहे हैं तो नींबू को स्किप कर दीजिए, लेकिन नींबू हो, जो होता है वो हमें आसानी से मिल जाता है। अगर नींबू भी आपके पास नहीं है तो फिर आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन नींबू डालने से क्या रहेगा, हमारा जो नाश्ता है वो एकदम चटपटा बनेगा। अब यहाँ पर हमने जो अपने सूजी को गूँथ कर रखा था उसके अंदर थोड़ा सा पानी डालेंगे, क्योंकि जो हमने सूजी को गूँथा था तो ये सूजी हमारी फूल गई है, ये थोड़ा सा डो इसका जो है थोड़ा सा टाइट हो गया है, तो इसको हम थोड़ा सा नरम करेंगे इस तरीके से। तो जब तक मैं इनको गूँथ रही हूँ तब तक आप लोग जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें। चैनल पर आप लोग नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक, तो आप लोग तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें गाइस। दोस्तों मेरे रिश्तेदारों में व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा इस रेसिपी को शेयर करें ताकि हर किसी को बनाने और खाने का मौका मिल पाए। अगर आप लोग रेसिपी को शेयर करोगे तभी तो हमारे घरों में, हमारे रिश्तेदारों में हर कोई इस तरीके से बनाएगा, खाएगा गाइस। अगर हमें कोई चीज़ अच्छी लगे तो फिर वो उस चीज़ को हमें दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर कर देनी चाहिए, क्योंकि हर कोई वीडियो नहीं देख पाता है, हर किसी के पास वीडियो अगर जाती भी है तो लोग देख नहीं पाते हैं, लेकिन जब हम शेयर करेंगे तो हर कोई देख लेगा। इस तरीके से हमें बनाने और खाने का भी मौका मिल जाता है। यहाँ पर मैं इसकी जो है आटा जो हमने गूँथा था उसकी हमने लोई लगा ली है और उसके बाद में थोड़ा सा सूखा आटा हमने लगाया है। सूखा आटा लगाने के बाद में गाइस क्या करेंगे, हम इनकी एक बड़ी सी रोटी बेलेंगे।
अब जितना आटा हमने लगाया था, आप चाहिए तो इसमें दो बार दो भाग में आप इसको कट करके और दो बार में आप बना सकते हैं, लेकिन मैं दो बार में नहीं बनाऊंगी। मैं उसी सारे आटे को एक साथ में ले ली हूँ और उसके बाद में इनकी एक बड़ी सी रोटी बेल लूँगी। तो रोटी को आप उस तरीके से बेलना है जो हम घर में नॉर्मल रोटी बेलते हैं, बिल्कुल उसी तरीके से बेलना है। जब हमारी रोटी जो है वो पतली थोड़ी रहेगी तो फिर जब हम इनके ऊपर जो है अपना फीलिंग लगाएंगे तो फिर वो खाने में एक टेस्ट, एक मज़ा ही अलग रहता है। ध्यान रखिए रोटी को ज़्यादा मोटी मत बेलिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं बड़ी सी रोटी हमने बेल ली है गाइस, लेकिन हमने सब तरफ से देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से बेला है इसको। ऐसा नहीं कि कहीं मोटा है कहीं पतला है। अब जो हमने आलू की फीलिंग बना के रखी थी, इसको हम इसके ऊपर अच्छे से चम्मच की मदद से लगा देंगे। आप लोगों को पता है कि आलू के अंदर बहुत ही ज़्यादा लसोरपना, चिकटपना होता है, लेकिन जब हम इस तरीके से चम्मच से लगाएंगे तो बहुत ही आसानी से और बहुत ही अच्छे से हमारी पूरी रोटी पे अच्छे से फैल जाएगी। वहीं अगर हम हाथों से लगाते हैं तो फिर हाथों से क्या होगा, वो कहीं कहीं ऐसे उठी रहेगी, बराबर लगेगी नहीं और फिर हमें काफ़ी टाइम लग जाएगा। अगर आपके पास ये वाले चम्मच नहीं हैं तो जो हम नॉर्मल घर में चम्मच से खाना बनाते हैं उसी चम्मच से आप पीठे पीछे जो साइज होती है पीठे पीछे वाली की, वहाँ से आप थोड़ा सा तेल या फिर थोड़ा सा पानी लगा लगा कर इस तरीके से आप उससे भी फैला सकते हैं, अच्छे से फैल जाएगा। अब यहाँ पर इस तरीके से हम थोड़ा सा चपटा करके इसका रोल बनाएंगे। देख सकते हैं इस तरीके से थोड़ा सा चपटा करके मैं इसका रोल बना लेती हूँ। अब रोल हमारा जो है, जब हमने इनको फोल्ड किया है तो ये भी काफ़ी मोटे हैं, तो इनको मैं थोड़ा सा इस तरीके से करूँगी और इस तरीके से करने के बाद में मैं इनको रोल को अपने बढ़ा लेती हूँ, यानी थोड़ा मैं रोल को लंबा कर लूँगी। देख सकते हैं इस तरीके से हमें रोल को अपने लंबा कर लेना है। ये देखिए, तो अब ये जो है लंबे हो चुके हैं। अब इनको मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा सूखा आटा लगाकर हाथों से इस तरीके से और इनको जो है बढ़िया से सेट कर दूंगी, ताकि जब हम इनका कटिंग करेंगे तो ये हमारे चाकू में, छुरी में पकड़े ना। अब इस तरीके से आधे आधे इंच पे मैं इनकी कटिंग करूंगी। ये देखिए इस तरीके से हमें इनकी कटिंग करनी है गाइस। ज़्यादा मोटा हमें कटिंग नहीं करना है, हमें इस तरीके से इनकी कटिंग करनी है। देख सकते हैं आधे आधे इंच की हमने कटिंग की है। अब एक कप आटे में और एक कप जो है सूजी में हमारे देख सकते हैं कितने सारे नाश्ते बनकर तैयार हो गए हैं, जिससे कि हमारे घर वाले आराम से खा सकते हैं। अब हमने इनको कट कर लिया है और कट करने के बाद में इस तरीके से दोनों अंगुलियों की मदद से इनको इस तरीके से हल्का सा दबाकर इनको चपटा कर दूंगी। आप देख सकते हैं ना फीलिंग कितनी बढ़िया से है।
सब तरफ से एकदम किनारे किनारे सब तरफ से फैला है। देखिए ये हमने जब आलू कद्दूकस कर दिया था ना, ये इसका कमाल है। देख सकते हैं ना, बहुत ही अच्छे से फैला हुआ है। अब आप चाहे तो इसको इस तरीके से हाथों से चपटा कर दीजिए, वरना फिर इस तरीके से उंगली की मदद से इसको बढ़ा सकते हैं। और इस तरीके से ये देखिए, नहीं तो फिर दोनों उंगलियों की मदद से थोड़ा सा इसको खींच कर भी बढ़ा सकते हैं, जैसे आप चाहें ऐसे। ये देखिए, तो इस तरीके से हमने सारे जो है अपने फिंगर को बनाकर तैयार कर लिया है, देख सकते हैं गाइस। तो अब जो हमने सूजी और आटे का घोल बना के रखा था, जो हमने गूथा है उसी में से हमने निकाल कर, तो अब क्या करेंगे, देख सकते हैं सूजी हमारी जो है वो काफ़ी फूल चुकी है। अब इसके अंदर थोड़ा मैं और पानी डालूंगी। ये देखिए इस तरीके से हमें एक पतला सा इनका घोल बना लेना है, हमें ज़्यादा मोटा नहीं करना है। अब इसके अंदर एक एक फिंगर को इस तरीके से डालूंगी गाइस। उसके बाद में हमने कढ़ाई में तेल रख दिया है, तेल हमारा पहले से गर्म हो चुका था। अब यहाँ पर मैं अपने जो है इस तरीके से फिंगर को यानी नाश्ते को डाल दूंगी। ये देखिए एक एक करके मैं सारे नाश्ते को डाल दूंगी और उसके बाद में जब ये हल्के से क्रिस्पी हो जाएंगे, करारे हो जाएंगे, उसके बाद में हम इनको टच करेंगे, इनको पलटी करेंगे। अब ऐसे एक बात और बता दूं, हमने इनको गेहूं के आटे से बनाया है। भले हमने सूजी डाली है लेकिन हमने उसके अंदर गेहूं का आटा भी डाला है और इस तरीके से हमने बनाया है गाइस। तो ये बहुत ही कम तेल भी अपने अंदर एब्जॉर्ब करते हैं, तेल तो बिल्कुल भी नहीं होता है, आपको पता ही नहीं चलेगा। अभी मैं आपके सामने जो है अपने नाश्ते को बनाकर दिखाती हूँ, आप तेल का अंदाज़ा लगा लीजिए और लाइव प्रूफ मैं आपको दिखाऊंगी कि बिल्कुल भी नहीं, जितना तेल कढ़ाई के अंदर था उतना ही तेल आपको मिलेगा। तेल हमारा बिल्कुल नहीं ये नाश्ता सोखता है। अब यहाँ पर मैं इनको उलट पलट कर इस तरीके से इनको एकदम क्रिस्पी करारी फ्राई कर लूँगी। यकीन मानिए गाइस, जब इस नाश्ते को हमने अपने घर में बनाया ना तो हमारे घर वाले पूछने लगे कि आप इसको बाज़ार से मंगवाई हो या होटल से मंगवाई हो या फिर ठेले से मंगवाई हो। हमने कहा नहीं, हमने इनको अपने घर में बनाया है, ये घर का नाश्ता है। सब लोग को, किसी को भी मतलब विश्वास नहीं हो रहा था कि ये घर का बना हुआ गेहूं के और सूजी से बना हुआ नाश्ता है। इतना टेस्टी, इतना स्वादिष्ट, इतना जायकेदार कि जो भी खाता है खाते चला जाता है। अगर आपके घर में कोई मेहमान आ जाए, अगर आप उनके सामने इस तरीके से बनाकर इस नाश्ते को रखोगे ना तो हर कोई यही पूछेगा कि आपने इसको कैसे बनाया है। और जब रेसिपी आप उसको उनको बताओगे ना कि इस तरीके से हमने बनाया है तो वो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। लेकिन गाइस इतना मेरी गारंटी है कि रेसिपी बगैर पूछे उन लोग जाएंगे भी नहीं, रेसिपी ज़रूर आपसे पूछेंगे कि आपने इनको कैसे बनाया है। तो देख सकते हैं गाइस कितनी बढ़िया से ये फ्राई हो चुके हैं, बहुत ही प्यारा कलर भी आया है। देख सकते हैं गाइस एकदम इसके आगे समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी सब कुछ फीके लगने वाले हैं और बहुत ही बेहतरीन हमारा ये सूजी आटे से बनकर नाश्ता तैयार हो चुका है।
तो चलिए बाकी का भी थोड़ा नाश्ता बचा है हमारा जो, उनको भी आपको इसी तरीके से फ्राई करके दिखा देती हूँ। तो गाइस वापस से मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आप लोग चैनल पर बने हैं तो प्लीज़ चैनल पे जो है बने हैं तो मैं तहे दिल से आप लोगों का शुक्रिया अदा करती हूँ पहले तो। और फिर गाइस मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप लोग अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो प्लीज़ गाइस प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है आप लोगों से वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। चैनल पे आप लोग नए आए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है गाइस तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस तरीके से घर की ही चीज़ों से बनी एकदम टेस्टी डिलीशियस रेसिपी देखने के लिए। देख सकते हैं ना, बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही यूनिक और बहुत ही डिलीशियस हमारे सूजी से बनकर नाश्ते जो है तैयार हो चुके हैं। वो भी समोसे, कचौड़ी, पकौड़ी कुछ भी इसके सामने नहीं लगेंगे, सब कोई इनके सामने फीके लगने वाले हैं। देख सकते हैं कितनी लेयरदार, कितनी मसालेदार हमारे जो ये नाश्ते हैं ये बनकर तैयार हुए हैं। तो जब आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो जो भी वीडियो मैं लेके आऊँगी उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाएगी। और गाइस हमारे चैनल पर इसी तरीके से डेली का नाश जो है रेसिपी आता है, आप लोग जब चैनल को सब्सक्राइब कर लोगे तो डेली आप लोग इसी तरीके से वीडियो देख पाओगे। तो चलिए गाइस फिर मिलेंगे इसी तरीके से नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। अस्सलाम वालेकुम।